चमोली सी खबर है जहाँ पर कई sliding zone विक्सित हो गए है कमेडा, चटपीपल, पीपल कोटी, जोगीधारा, तंगडी, पाताल, गंगा में sliding zone निकल कर सामनी आए है इसके साथ साथ बलूडापुल, हनुमान चटी में भी sliding zone देखने को मिल रहे है sliding zone से मुसीबत का सबब यहाँ पर बना हुआ नजरा रहा है land slide से कई घंटे highway जबादित हो रहे है आपको बता दे कि लगातार जो परिटक है वो रुप कर रही है साथ बलूडालों भी जाधा मियात्ता के लिए पहुँश रहे है लेकिन इन सब के लीच में sliding zone विक्सित होनी की वज़े से खत्रा काफी बढ़ गया है highway पर अलग-अलगे इलाके जहाँ पर sliding zone विक्सित होनी की वज़े से मुसीबते बढ़ गई हैं कवेडा आपको बता दे कि चट पीपल पीपल कोटी, जोगी धारा, तंगडी, पाताल गंगा में sliding zone इसके साथ साथ हन्वान चटी में भी sliding zone है दस्वीर आपके सामने जहाँ पर किस तरह से देखिए अचानक लाइंड-स्लाइड होने की विज़े से कई घंटे highway बादित रहा है चमोली में भयानक लैंड-स्लाइड पाताल गंगा के पास भारी भुष्खलन ये वीडियो हौप पैदा करने वाला है ये तस्वीरे बेहत दरावनी है लैंड-स्लाइड से बद्रिनाथ highway बंद देखे इन तस्वीरों को कैसे मलबा पहार से नीचे गिर रहा है बड़ी-बड़ी चट्टाने और मिट्टी नीचे गिर रही है सब तरफ दुबार डजर आ रहा है देखे ये तस्वीरे किसी ने मॉबाइल से रिकॉर्ड की है इस इलाके में भारी बारिश के बाद से अब पहाडों का दरखना शुरू हो चुका है कई इलाकों में बारिश तो रुक गई है लेकिन पहाडों की मिट्टी खिसकने लगी है जिसकी वजह से ऐसी लैंड्स्लाइट की खटाएं सामने आ रही है अब दूसरे कैमरे से देखे ये तस्वीरे लैंड्स्लाइट वाली जगह से बेहत करीब से ली गई है देखे ये कितना भयानक मन्जर है देखते देखते लाकों टन बलबा पहाड से नीचे गिनने लगा एक पल तो ऐसा लगा मानों पुरा का पुरा पहाड ही तूट जाएगा लैंड्स्लाइट में किसी के हताहत होने की ख़बर नहीं है लेकिन अगर कोई इसकी चपेट में आता तो जान बचना मुश्किल होता देखे इसकी रफ्तार कितनी तेज थी चंद सेकेंड के अंदर मानों यहाँ सब कुछ ख़त हो गया बलबे की चपेट में आने वाले सैक्लों पेड इनके की तरह उड़ गए यह तस्मीरे बता रही है कि पहाड़ों में परसाथ के दिनों में कहीं भी कभी भी ऐसा हाथसा हो सकता है लिहाजा साथान रहें हाईवे बंध होने के बाद दोनों और यात्री फस गए हैं SDRF और NDRF की टीमें मौके पर हैं साथी बियारों की टीम भी मलबा हटाने के काम में जुद गई है लेकिन ये लेंड स्लाइड इतने बड़े पैमाने पर हुआ है कि रास्ता साफ करना आस्तान नहीं होगा यात्रियों को आने जाने के लिए दूसरे रास्तों का इस्तेमाल करना होगा कली चमोली में बदरीनाथ हाईवे पर ही लेंड स्लाइड की एक और तस्वीर सामने आई थी और 24 खंटे के अंदर ही ये दूसरा बड़ा भुष्खलन हो गया नेतिन चेंबाल, यूजेटी, चमोली डूंगरपुर के आसपूर कस्वे में रोट पर अतिक्रमर कारियों को हटाने की कारवाई लगाता जारी है संभाग्य आयूप के निर्देश पर SGM के डेतवत में इस कारवाई को अंजाम दिया गया इस दोना व्यापारी ने पर अतिक्रमर हटाने के मामले में भेदवाओ के भी आरोप लगाए है दरसल आसपूर कस्वे में सभी मार्गों पर अतिक्रमर से यात्याद विवस्ता बदहाल हो गई थी और इसी को लेकर या आक्शन दिया गया इस दोना आसपूर के परशुराम सरकिल पर टीम ने कोजल पर लगे हुए बोर्ट को भी हटाया एक पेट्रोल पंपर लगे बोर्ट को भी नहीं हटाया और इसी पर महल गर्म हो गया व्यापारी ने अतिक्रमर हटाने में भेदवाओ के आरोप लगाए हंगामे को बढ़ता देख व्यापारी को आश्वस किया गया कि कारवाह में कोई बेभेदवा नहीं होगा इसके बाद ही व्यापारीों से अब सायोग की अपील लगातार प्रशासन करा सुवे की सरकार ने बुद्वार को विदास्वा में अपना पहला पूर्ण बजट पेश कर दिया सरकार की विद्ध मंत्री दियाक कुमारी ने बजट पेश किया और इस दोरान उन्होंने कई बड़ी पोरियोजना का भी अलान किया है देखिए लाग करोड रुपे के बजट में किसान, महिला, युवा, चात्र बिजनस्में समेट हर वर के लिए कई बड़े अलान किये गए बजट में प्रधनमंत्री मोधी की बताई चार जातियों, युवा, महिला, गरीब और किसानों के लिए कई घोशणा की गई आधियाबादी की उन्नती के बगैर पूरे समाज के उत्थान की कलपना बेमानी है इसलिए भचलाल सरकार ने आधियाबादी पर जम कर सौगातों की पारिश की मुख्यमंत्री आईश्मान आरोग योजना, शिश्मों और छोटे बच्चों के लिए एलाज के लिए पैकेज, गर्वती महिलाओं के लिए माँ वाउचर योजना, आप 15 लाख लखपती दीदी बनाई जाएगी पांस साल में दो लाख नए सेल्फ हेल्प ग्रूप बनाए जाएगी, इस साल 40,000 सेल्फ हेल्प ग्रूप बनाए जाएगी, इन्हें 300 करोड रुपे का रिड़ रियायती दर पर मिलेगा कामकाजी महिलाओं के लिए हॉस्टल और पेंगेस्ट की सुविधा के लिए मदर, संभाग इस्तर पर बालिका सैनिक स्कूल इस्थापिर किये जाएंगे निर्भया स्कूल की 500 कालिका पेट्रोलिंग यूनिट के गठन की खोशुणा, हर विधान सबाक्षरित्र में पाज नए आंगनबाडी केंदर खोली के महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण वो आजीवी का समवर्धन के लिए माने सदस्यों को जानकर खुशी होगी कि इस हेतू शुरू की गई लगपती दीदी योजना के अंतरगत इस वर्ष के लिए निर्धारित लक्षे को 5 लाख से बढ़ा कर 15 लाख महिलाओं को लगपती दीदी की श्रेणी में लाया जाना प्रस्तावित है प्रदेश में बच्चियों एवं महिलाओं के साथ होने वाली छेरचार अप्रिये गटना की रोक्थाम हेतू गठित निर्भे स्कौर्ड्स का सुद्रिर करण एवं विस्तार करते हुए 500 क कालीका पेट्रोलिंग यूनिट्स का गठन किया जाना प्रस्तावित है प्रथम चरन में इस वाज 250 कालीका पेट्रोलिंग यूनिट्स का गठन किया जाएगा जादतर सियासी पार्टियां किसानों को छलने का मौका नहीं छोड़ती लेकिन सुबे की भजलनाल सरकार ने किसानों के साथ गहरी प्रतिवधिता दिखाई राजिस्थान इरिगेशन वाटर गृट मिशन शुरू किया जाएगा सबी जुलों में पानी बचाने और सिचाई के लिए 50 करोड रुपय खर्च होंगे 31 मार्च 2024 तक लंबित बिजली कनेक्शन की पेंजिंग समाप्त करने के लिए 1,45,000 कृशी कनेक्शन दिये जाएगी मुख्मत्री पशपालन विकास पोड़ की घोशना पांच लाख नए किसानों को ब्याज मुक्त कर्ज एस साल 3,500 करोड के शर्ट टर्म लोन बाटे जाएगी समय पर फसली कर्ज चुकाने वाले किसानों को 2% दी ब्याज अनुदान विलेगा केती विश्व में सबसे जोखिम भरा व्यवसाय है क्योंकि फसल का भवश्य मौनसून पर निर्भर है हमारी सरकार किसान साथियों को इस विडमना का लगातार सामना करने से बचाने के लिए कृत संकल पित है इस दिश्टी से मैं राजिस्थान इरिगेशन वाटर ग्रेड मिशन प्रारम किये जाने की घोशना करती है इस मिशन के अंतरगरत प्रदेश के समस जिलों में सीचाय विवस्था के साथ ही जल संचय की प्रणाली विक्सित करने के लिए हमारे इस कारेकाल में पचास हजार करोड रूपे से अधिक के कारिये करवाये जाने प्रस्ताविक है राजस्थान में होने वाले विदानसवा उप्चनाव को लेकर बीजोपी इस बार बजट से ही तैयारियों में जुटी है इसकी जलाक बजट में भी देखियों को विदी बेरो रिपोर्ट न्यूजेट टीम राजस्थान